Welcome to civil services study, welcome back. UPSC civil services के लिए टेस्ट नंबर 442 लगाते हैं, इंपॉर्टेंट होंगे प्रश्न, फोकस करेंगे इंडियन पॉलिटी के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इंपॉर्टेंट है सारे के सारे। आ जाइए क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री में निहित है और प्रधानमंत्री सिविल सेवा बोर्ड का अध्यक्ष होता है। इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, इस तरह के प्रश्न पूछे जाते रहे यूपीएससी सिविल सेवा में, दो साल पहले पूछा था ये प्रश्न। तो भारतीय संघ की कार्यपालिका शक्ति इतने दिन से टेस्ट सीरीज़ कंटिन्यूस है और पॉलिटी के टेस्ट पर फोकस है, पता चल गया होगा किसमें निहित है। गलत है पहला स्टेटमेंट, राष्ट्रपति में निहित है और प्रधानमंत्री सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष नहीं होता है, सिविल सेवा बोर्ड का प्रधान अध्यक्ष कैबिनेट सेक्रेटरी होता है, मतलब कैबिनेट सचिव होता है। तो दोनों के दोनों इनकरेक्ट है, डी है इसका आंसर। तो संविधान के अनुच्छेद 53 फर्स्ट में उपबंध है कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी और उसका प्रयोग वह स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा। सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष कैबिनेट सेक्रेटरी होता है, कैबिनेट सचिव, ना कि प्रधानमंत्री, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, सेंट्रल गवर्नमेंट केंद्र सरकार के संदर्भ में कुछ स्टेटमेंट है यहाँ पर दो दो, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। संविधान में उपबंध है कि समस्त कैबिनेट मंत्री अनिवार्य रूप से केवल लोकसभा के ही आसीन सदस्य होंगे। कैबिनेट केंद्र का कैबिनेट सचिवालय संसदीय कार्य मंत्रालय के निर्देशाधीन कार्य करता है। देखिए, केंद्र का कैबिनेट सचिवालय संसदीय कार्य मंत्रालय के निर्देशाधीन कार्य नहीं करता, बल्कि प्रधानमंत्री के अधीन कार्य करता है। गलत है दूसरा स्टेटमेंट, और पहला भी करेक्ट है। लोकसभा और राज्यसभा का हो सकता है कोई भी मंत्री भी और प्रधानमंत्री भी, तो दोनों के दोनों एब्सोल्यूट नॉनसेंस हैं। डी एस आंसर, उपरोक्त में से कोई नहीं, मतलब ना तो एक ना तो दो ही, तो दोनों के दोनों गलत है भाई। भारत का संविधान प्रधानमंत्री या मंत्री के लिए राज्यसभा के सदस्यों पर किसी प्रकार की रोक नहीं लगाता, तो कोई भी हो सकता है, वो लोकसभा का भी हो सकता है, राज्यसभा का भी हो सकता है। तो संसद के किसी भी सदन का सदस्य मंत्री बन सकता है। संविधान में उपबंध है कि यदि कोई मंत्री संसद के किसी भी सदन का सदस्य नहीं है तो भी तो भी पता है आप लोगों को छः महीने के भीतर उसको सदस्यता लेनी पड़ेगी और उसका काम चल जाएगा, और नहीं कर पाया तो मंत्री नहीं रहेगा वो। केंद्रीय कैबिनेट सचिवालय सीधे प्रधानमंत्री के अधीन होता है, याद रखिएगा। इसका प्रशासनिक प्रमुख कैबिनेट सचिव, कैबिनेट सेक्रेटरी होता है और कैबिनेट सचिव सिविल सेवा बोर्ड का पदेन अध्यक्ष होता है, याद रखिएगा। नंबर थ्री पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रिमंडल सचिवालय के कार्य हैं? कौन कौन से हैं मंत्रिमंडल सचिवालय के कार्य? मंत्रिमंडल की बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना, मंत्रिमंडलीय समितियों के लिए सचिवालय सहायता प्रदान करना, मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए निर्णय के क्रियान्वयन की निगरानी करना।
बिल्कुल तीनों के तीनों करेक्ट हैं, इसका आंसर हो जाएगा डी उपरोक्त सभी। तो सारे के सारे करेक्ट हैं। ये कुछ कार्य हैं मंत्रिमंडलीय सचिवालय के, इनको आपको पढ़ना दो तीन बार। किए गए विचार विमर्श का रिकॉर्ड करता है मंत्रिमंडलीय सचिवालय, और मंत्रिमंडलीय बैठकों के लिए कार्यसूची तैयार करना और उनको वितरित करना, मंत्रिमंडल द्वारा लिए गए निर्णय के क्रियान्वयन की निगरानी करना और प्रधानमंत्री के आदेश पर मंत्रिमंडल की बैठक आयोजित करना और कार्यसूची से संबंधित दस्तावेज का वितरण करना, ये सारे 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 के सारे कार्य हैं किसके? मंत्रिमंडलीय सचिवालय के। मंत्रिमंडल क्या होती है इंग्लिश में? कैबिनेट, कैबिनेट सचिवालय, मंत्रिमंडल सचिवालय। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, किसी व्यक्ति को किसी व्यक्ति को उप प्रधानमंत्री कहना केवल एक राजनीतिक निर्णय है और भारतीय संविधान उप प्रधानमंत्री के अधिकारों का प्रावधान नहीं करता है और संसद के परामर्श पर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री चुन सकते हैं। संसद के परामर्श पर, ध्यान देना, एक छोटी से छोटी बात पकड़ो, संसद के परामर्श पर नहीं, प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री चुन सकते हैं। गलत है ये वाला स्टेटमेंट, तीसरा वाला। पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो देखिए कथन तीन सही नहीं है। संविधान में उप प्रधानमंत्री के संबंध में कोई उपबंध नहीं है। राजनीतिक बाध्यताओं के कारण इसका प्रावधान संविधान से हटकर किया गया है और प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री चुन सकते हैं। किसके? प्रधानमंत्री के परामर्श पर। संसद तो बहुत बड़ी है, संसद में तो लोकसभा है, राज्यसभा है, राष्ट्रपति है, तो प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति मंत्रिमंडल के किसी सदस्य को उप प्रधानमंत्री चुन सकते हैं। गलत है तीसरा स्टेटमेंट। भारतीय संविधान उप प्रधानमंत्री के लिए कोई उत्तरदायित्व या अधिकार का प्रावधान नहीं करता। उप प्रधानमंत्री के दायित्वों का निर्धारण प्रधानमंत्री का विशेषाधिकार है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, सेंट्रल गवर्नमेंट के संदर्भ में फिर से स्टेटमेंट है। पहला स्टेटमेंट है, मंत्री संसद की किसी समिति का सदस्य हो सकता है। भारत का महान्यायवादी संसद की किसी समिति का सदस्य हो सकता है। प्रत्येक मंत्री और भारत के महान्यायवादी किसी भी सदन में या सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं। बिल्कुल ये तीनों के तीनों करेक्ट हैं स्टेटमेंट। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी। तो देखिए उपरोक्त दोनों तो नहीं, तीनों के तीनों करेक्ट है ना, सारे करेक्ट हैं। तो संविधान के अनुच्छेद अठासी में उपबंध है कि प्रत्येक मंत्री और भारत के महान्यायवादी संसद के संसद की किसी समिति का सदस्य बन सकते हैं और जिस समिति के वे सदस्य हैं उन्हें उसमें बोलने का भी अधिकार है, कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार है, किंतु मतदान करने का अधिकार उनको नहीं है, याद रखिएगा।
प्रत्येक मंत्री और भारत के महान्यायवादी किसी भी सदन में या सदनों की संयुक्त बैठक में बोल सकते हैं और उसकी कार्यवाही में भाग ले सकते हैं, किंतु मतदान नहीं कर सकते। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अविश्वास प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। यूपीएससी का फेवरेट है, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है अविश्वास प्रस्ताव से पिछले दस वर्षों में। देखिए, भारत के संविधान में अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख ही नहीं है कहीं पर। दूसरा स्टेटमेंट है, अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है और इस प्रस्ताव को लाने के लिए, किस प्रस्ताव को लाने के लिए, अविश्वास प्रस्ताव को लाने के लिए लोकसभा के कम से कम सौ सदस्यों के समर्थन की आवश्यकता होती है। लोकसभा के सदस्यों द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पास होने पर मंत्रिपरिषद त्याग पत्र दे देगी। बिल्कुल त्यागपत्र दे देगी। अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाएगा तो त्यागपत्र तो देना ही पड़ेगा और विश्वास प्रस्ताव पास होगा तो बनी रहेगी। और तीसरा स्टेटमेंट गलत है क्योंकि कम से कम पचास सदस्यों का समर्थन की आवश्यकता होती है। बहुत बार पूछा गया है प्रश्न पचास सदस्यों वाला, तो सौ सदस्य नहीं है, पचास सदस्य हैं कम से कम। अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है, ये करेक्ट है। और भारतीय संविधान में कहीं पर भी अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख नहीं है। तो ढूंढना क्या है अपने को, सही ढूंढना ना। फर्स्ट करेक्ट है, सेकंड करेक्ट है, थर्ड करेक्ट है, फोर्थ करेक्ट है। थर्ड वाला एलिमिनेट करो, जहाँ जहाँ तीन है उसको हटा दो, हटा दो, बिल्कुल आंसर निकल कर आएगा बी वन टू फोर। तो कथन तीन सही नहीं है क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव लाने के लिए संसद लोकसभा में लोकसभा के कम से कम पचास सदस्यों का समर्थन आवश्यक है, ना कि सौ। भारत के संविधान में किसी भी अविश्वास प्रस्ताव का उल्लेख है ही नहीं कहीं पर भी। संविधान के अनुच्छेद पिछहत्तर थर्ड में यह उपबंध है कि मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होगी, अतः अविश्वास प्रस्ताव केवल लोकसभा में ही लाया जा सकता है और लोकसभा के सदस्यों के बहुमत द्वारा अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर मंत्रिपरिषद को त्यागपत्र देना पड़ता है। अब देखिए, विश्वास प्रस्ताव लोकसभा में सरकार द्वारा रखा जाता है और यह प्रस्ताव, विश्वास प्रस्ताव की बात हो रही है, यह प्रस्ताव प्रधानमंत्री या उसकी मंत्रिपरिषद या उनमें से कोई एक सदस्य जो है वो रख सकता है। राष्ट्रपति लोकसभा में विश्वास मत खोई हुई मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं है। अब जब विश्वास मत ही खो दिया तो गिर गई ना सरकार, तो क्यों मानेगा सलाह राष्ट्रपति। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है। पहला ऑप्शन है लोकसभा के प्रति, दो दूसरा ऑप्शन है एक संवैधानिक बाध्यता के अनुसार, और तीसरा है अनुच्छेद पिछहत्तर थर्ड के अनुसार। बिल्कुल ये सारी बातें तो एक ही जैसी हो गई ना। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से बिल्कुल लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। क्यों होती है भाई? क्योंकि अनुच्छेद पिछहत्तर के थर्ड में लिखा है, जो एक संवैधानिक बाध्यता है। तीनों करेक्ट हैं।
तो मंत्रिपरिषद का सामूहिक उत्तरदायित्व एक संवैधानिक प्रावधान है जिसका उपबंध भारतीय संविधान के अनुच्छेद पिछहत्तर थर्ड में किया गया है। और मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है किसके प्रति? लोकसभा के प्रति। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। केंद्रीय मंत्रिपरिषद के त्यागपत्र देने के उपरांत क्या होगा भाई? राष्ट्रपति वैकल्पिक व्यवस्था बनने तक पूर्व मंत्रिपरिषद को बने रहने के लिए कहेंगे। अपदस्थ मंत्रिपरिषद नई सरकार बनने तक पदभार का निर्वहन करेगी। अपदस्थ जो कौन सी? जो सरकार में नहीं रही। तो बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, सी है इसका आंसर। तो देखिए, मंत्रिपरिषद के त्यागपत्र देने के पश्चात राष्ट्रपति वैकल्पिक व्यवस्था बनने तक पूर्व मंत्रिपरिषद को पद पर बने रहने के लिए कहेंगे। और वैकल्पिक व्यवस्था से अभिप्राय है यथासंभव शीघ्र नई सरकार के गठन हेतु तुरंत आम चुनाव कराए जाएं, मतलब शीघ्र अतिशीघ्र। वैकल्पिक व्यवस्था नई सरकार के गठन होने तक अपदस्थ मंत्रिपरिषद कार्य करती रहेगी। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। तीन तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। देखिए, इंडियन पॉलिटी में मार्क्स लाने ठोस रहते हैं, बार बार आप रिवीजन करते रहो, अलग से तो पूछेगा नहीं। कुछ चीज़ें जो करंट से रिलेट होती हैं, संशोधन होते रहते हैं, कुछ हटाया बढ़ाया, तो उन्हीं सबको रखेगा। इसलिए पॉलिटी में ठोस मार्क्स आते हैं अगर अच्छे से आपने तैयारी कर रखी है। इंडियन पॉलिटी की हो गई, जनरल साइंस हो गया, हिस्ट्री भी तो ठोस ही है, क्या बदलेगा उसमें। तो मान लीजिए अगर इसके तेरह प्रश्न आए तो अच्छे से रिवीजन अगर आपका होगा, तैयारी होगी, तो तेरह में से बारह तो करेक्ट कर ले जाओगे ना। बारह का मतलब पता है कितना हो गया? चौबीस अंक हो गया। बचे कितने आपको? फिर छिहत्तर नंबर और लाने, पास हो जाओगे प्री में। चलिए, मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की दो श्रेणियां शामिल होती हैं, पहला स्टेटमेंट है, और जिसका अर्थ होता है प्रधानमंत्री, जिसका अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। दूसरा स्टेटमेंट है, कैबिनेट मंत्रियों के उत्तरदायित्व की परिधि संपूर्ण केंद्र सरकार पर होती है और मंत्रिपरिषद में उप प्रधानमंत्री को भी शामिल किया जा सकता है, जो मुख्यतः राजनीतिक कारणों से नियुक्त किया जाता है। उप प्रधानमंत्री के बारे में तो पता चल गया होगा ना आपको, संविधान में इस पद का कहीं उल्लेख तो है नहीं। बिल्कुल, मंत्रिपरिषद में उप प्रधानमंत्री को भी शामिल किया जा सकता है, जो मुख्यतः राजनीतिक कारणों से नियुक्त किया जाता है। करेक्ट है तीसरा वाला स्टेटमेंट। कैबिनेट मंत्रियों के उत्तरदायित्व की परिधि संपूर्ण केंद्र सरकार पर होती है, बिल्कुल होती है, तभी तो कैबिनेट के मंत्री हैं वो। कैबिनेट मतलब क्रीम, जैसे दूध से क्रीम निकलती है ना, वैसी मंत्रिपरिषद से कुछ सदस्यों की क्रीम निकाल कर बनाई जाती है कैबिनेट। अब देखिए, मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की तीन श्रेणियाँ होती हैं, गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, करो एलिमिनेट जहाँ जाएगा उसको नहीं होगा वो, तो इसका आंसर हो जाएगा दो और तीन। कौन कौन सी है वो तीन श्रेणियाँ? कैबिनेट मंत्री, राज्य स्तर के मंत्री और उपमंत्री। तो देखिए, मंत्रिपरिषद में मंत्रियों की तीन श्रेणियाँ होती हैं, दो नहीं होती, और प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष होता है, इतना तो सबको पता चल गया होगा। कौन सी है वो तीन श्रेणियाँ? कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री, एक और है उपमंत्री। तो एक एक करके देख लेते हैं इनको। कैबिनेट मंत्री, कैबिनेट के जो मंत्री होते हैं ये कैबिनेट के सदस्य होते हैं और इसकी बैठकों में भाग लेते हैं।
इनके उत्तरदायित्व की जो परिधि होती है संपूर्ण सेंट्रल गवर्नमेंट पर होती है। बात करें राज्य मंत्री की, तो राज्य मंत्रियों को मंत्रालय या विभागों का स्वतंत्र प्रभार दिया जा सकता है अथवा कैबिनेट मंत्री के साथ सहयोगी बनाया जाता है, इनको बनाया जा सकता है। वे कैबिनेट के सदस्य नहीं होते। वे का मतलब कौन? ये जो राज्य मंत्री होते हैं ना, ये कैबिनेट के सदस्य नहीं होते और ना ही कैबिनेट की बैठक में भाग लेते हैं। सुनते रहिएगा एक पॉइंट को। किंतु मंत्रालय से संबंधित किसी कार्य हेतु विशेष आमंत्रण पर भाग ले सकते हैं। तीसरी श्रेणी कौन सी है? उपमंत्री। तो कैबिनेट अथवा राज्य मंत्रियों के प्रशासनिक, राजनीतिक और संसदीय कार्यों में सहायता के लिए इन्हें नियुक्त किया जा सकता है। ये कैबिनेट सदस्य नहीं होते और ना ही कैबिनेट की बैठकों में भाग लेते हैं। बात करें मंत्रिपरिषद की, तो मंत्रिपरिषद में उप प्रधानमंत्री को भी शामिल किया जा सकता है। उप प्रधानमंत्री मुख्यतः राजनीतिक कारणों से नियुक्त किया जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, अंतिम प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना। तीन स्टेटमेंट है, यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, मंत्रिपरिषद शब्द का उल्लेख मूल संविधान में निहित है। दूसरा स्टेटमेंट है, मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख मूल संविधान में निहित नहीं था और मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख संविधान में केवल एक बार किया गया है। एक बार किया गया है क्या? ये एक बार भी नहीं किया गया है। ये मंत्रिपरिषद है पहले स्टेटमेंट में, दूसरे स्टेटमेंट में है मंत्रिमंडल मतलब कैबिनेट। तो मंत्रिपरिषद शब्द का उल्लेख मूल संविधान में निहित था या निहित है, करेक्ट है बिल्कुल। मूल संविधान मतलब जो संविधान बना था, मतलब किसी संशोधन से नहीं लाया गया है। मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख मूल संविधान में निहित नहीं था, बिल्कुल 44 अमेंडमेंट करके इसको लाया गया। मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख संविधान में केवल एक बार किया गया है, बिल्कुल एक बार किया गया, सारे के तो सारे करेक्ट होगा, डी है इसका आंसर। तो उपरोक्त सारे के सारे सत्य हैं। संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर और पचहत्तर में मंत्रिपरिषद की विस्तृत चर्चा की गई है, अतः इस शब्द का उपबंध मूल संविधान में निहित किया गया है। मंत्रिमंडल शब्द को चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा शामिल किया गया और संविधान के मूल स्वरूप में इसकी चर्चा नहीं थी। मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख संविधान में केवल एक बार किया गया है, अनुच्छेद तीन सौ बावन के थर्ड में। तो ये कुछ प्रश्न है। प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद, कॉमा महान्यायवादी, कॉमा सीएजी मतलब अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया का ये है पार्ट वन। क्या है? पार्ट वन। इसके बाद पार्ट टू आएगा, थ्री आएगा, जितने में भी कंप्लीट हो पाएगा कराएंगे। तो अच्छे से रिवीजन कर लेना इसको दो से तीन बार। धन्यवाद।